जी नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है मेरे चैनल AJ Aquarium में। तो आज जो है मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूँ। ये भी मेरे बहुत सारे व्यूअर्स के द्वारा जो है पूछा गया है। तो अभी पिछली वीडियो भी मैंने ऐसे ही बनाई थी एक व्यूअर का आंसर देते हुए, ये भी मैं वीडियो का आंसर देते हुए जो है बना रहा हूँ। उस वीडियो पे कमेंट बेसिकली ये था कि plecos को क्या खिलाना चाहिए एंड जो स्नेल्स होते हैं, क्योंकि मैंने नेराइड स्नेल के ऊपर एक वीडियो बनाई थी तो वहाँ पे भी मेरे को पूछा गया था कि algae तो खा ली, मतलब जैसे ख़त्म हो गई तो अब क्या। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि ज़्यादातर लोगों को ये पता नहीं होता। वो दस दस बीस बीस तीस तीस रुपये वाले एप्पल स्नेल्स भी लेके आ जाते हैं या फिर चालीस पचास वाले भी लेके आ जाते हैं जो गोल्डन कलर के होते हैं। एंड then nerite snails तो काफ़ी महंगे आते हैं, मैंने आपको पहले भी अपनी वीडियो में बताया था, बट हाँ काफ़ी इफेक्टिव होते हैं algae के लिए। तो पॉइंट ये है कि अगर आपके टैंक में algae थी, अब वो उन्होंने खा ली, जो उनका मेन सोर्स ऑफ फूड है, they are herbivorous, तो अब वो क्या खाएंगे? क्योंकि पेस्ट स्नेल तो जो होते हैं वो डेड फिशेस भी खा लेते हैं एंड श्रिम्प्स होते हैं वो भी डेड फिशेस वगैरह खा लेते हैं और काफ़ी तरह की चीज़ें खा लेते हैं। तो अब जो नेराइड स्नेल्स हैं या फिर जो एप्पल स्नेल्स हैं या फिर जो स्पेसिफिकली plecos हैं, plecos तो algae भी एक लिमिट तक ही खा पाती हैं, जो सॉफ्ट algae होती है जो ग्लास के ऊपर या फिर स्मॉल फिल्म्स के बायोफिल्म के तौर पे या फिर हल्की फुल्की algae जो पत्तों के ऊपर होती है वो उसको तो खा लेती है। वंस that is finished तो क्या क्या कभी किसी ने ये नोटिस करा है? क्योंकि ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है। मैं पहले जब स्टार्टर्स मतलब स्टार्टिंग में मैंने टैंक लिया है एज अ बिगिनर मैं था, तो सकर कैट मैं भी लेके आता था कि हाँ यार ग्लास साफ़ रहेगा और पेबल्स जो है मेरे नीचे वो भी साफ़ रहेंगे। पेबल्स भी साफ़ कर देती है by the way sucker cat, जो वाइट पत्थर होते हैं उनको साफ़ कर देती है। तो पॉइंट ये है कि जब वो उसको साफ़ कर देती है, जब वो उसको खा लेती है, तो वो क्या खाए? तो मेरे साथ ये बहुत बार होता था, मैं लाता था, डालता था, कुछ टाइम वो रहती थी जब तक algae वगैरह खाती रहती थी, दिखती थी रोज़ कांच वांच साफ़ करते हुए अंधेरे में बाहर निकलती थी, थोड़े टाइम बाद वो फ़िश मर जाती थी, मैं निकालता था भैया, फ्लश कर देता था या गाड़ देता था। तो अब क्या किया जाए, कुछ समझ ही नहीं आ रहा। कई बार हो गया ऐसे, बहुत बार हो गया। पैसे तो चलो जा ही रहे हैं, वेस्ट हो रहे हैं, लेकिन अपार्ट फ्रॉम that आप ये भी तो देखो कि किसी की लाइफ भी तो जा रही है। आप लेकर आए हो, आपने टैंक में डाला है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। So now the point is कि जब आपके टैंक में वो algae ख़त्म हो चुकी है तो आप उस फिश को क्या खिलाओगे, क्या खिला सकते हैं plecos को? Algae wafers आते हैं, मैंने फ़िश फूड वाली वीडियोस में बॉटम ड्वेलर्स का फूड भी दिखाया था जो उनके लिए होता है, बट कुछ लोगों का कहना है कि भाई that is an expensive food, तो हम इतना पैसा नहीं खर्चना चाहते। ठीक है, बात भी ठीक है, पचास रुपये की फ़िश के लिए आप छः सौ सात सौ रुपये का खाना थोड़ा ना लेके आओगे एक फ़िश के तौर पे। पूरे टैंक के लिए लाओ और सारी फिशेज़ वो खा लें तब तो समझ में भी आता है। कुछ फिशेज़ खा लेती हैं algae wafers, ऐसा नहीं है, बट हर फिश नहीं खाती। तो अब यहाँ पे हम पॉइंट की बात करते हैं, घर का खाना, which is not expensive of course, और आपके घर में बेसिक मिलने वाली चीज़ें, स्पिनच जिसको पालक भी बोलते हैं, कैरेट जिसको गाजर भी बोलते हैं, cucumber जिसको खीरा भी बोलते हैं, लेटस जिनको नहीं पता, लेटस एक आ, आप कह सकते हो कि कैबेज जो होती है तो उसकी प्रजाति की चीज़ है बंद गोभी जिसको बोलते हैं, जो आपने ज़्यादातर के एफ सी मैकडी के बर्गर्स के अंदर देखा होगा, that is lettuce. But अगर आपके पास लेटिस अवेलेबल नहीं है या फिर आपको वो भी एक्सपेंसिव लगता है, वैसे विंटर में काफ़ी सस्ता मिल जाता है, बीस तीस पच्चीस ऑनलाइन भी मिल जाता है, बिग बास्केट से या फिर अमेजोन फ्रेश से भी मिल जाता है। बट इन केस आप वो अवेलेबल नहीं करा सकते तो cabbage is also another source, कोई इशू नहीं है और उसको करना भी कुछ नहीं है। पीस मटर भी आप यूज़ कर सकते हैं, करना कुछ नहीं है, स्मॉल क्वांटिटी लेंगे। गाजर है तो पतला सा स्लाइस, खीरा है तो पतला सा स्लाइस, पत्ता गोभी है तो छोटा सा पीस लेके एक छोटे से बर्तन में आप उसको एक उबाला दे दो, यानी कि एक बार बॉईल कर दो। एक बार आपने बॉईल कर दिया, उसके बाद आप उस गैस को बंद कर दो। एक बार ही बॉईल होने के, बॉईल जैसी आ गया उबाला जिसको कहते हैं, पानी उबलना शुरू हो गया, आप उसको बंद करके ढक कर छोड़ दो, वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगा automatically by default. In case अगर कुछ जर्म्स या पेस्टिसाइड वगैरह होंगे वो भी उस पर से ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएंगे बॉईल करने से। ढक के छोड़ दो, जब वो नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आ जाए उसे निकालो, टैंक के अंदर डाल दो, नीचे छोड़ दो। अब वो फिश नहीं है, ऐसा रिस्पॉन्स मत सोचना कि डालते ही आके खाने लग जाएगा एकदम से, तो डाल के छोड़ दो। ओवर the night आप उसको पड़े रहने दो, वो धीरे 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 उसको अपने आप जो है कंज्यूम कर लेगा, whether it is pleco, whether it is sucker cat और whether it is any type of snails, क्योंकि स्नेल्स जो ओमनीवर्स होते हैं वो भी इसको खा लेते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से like as per me seventy to eighty percent of the fish keepers जो हैं उन्हें ये नहीं पता कि इसको सिर्फ algae से काम नहीं चलेगा, क्योंकि algae की एक लिमिट होती है, वो टैंक के अंदर आपके जितनी मर्जी algae लगी हुई हो एक टाइम के बाद वो ख़त्म होगी, that is so obvious. और जब ये आपके टैंक में रह रहे हैं तो वो आप उसको दोबारा उगने भी नहीं देंगे, जैसी वो हल्की फुल्की आएगी वो उसको खा लेंगे। तो you have to keep in mind, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपने फिशेस रखी हैं तो उसकी केयर कैसे करनी है, उसको क्या खिलाना है, कैसे नहीं खिलाना। तो ये मैंने आपको कुछ Vegetables जो बता दी हैं, जिसको और ज़्यादा फाइंड करने हैं वो डेफिनेटली गूगल बाबा का सहारा जो है वो ले सकते हैं, बट मेन जो है वो यही है। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, कैरेट माने कि गाजर, पत्ता गोभी, कैबेज, लेट्यूस, और आपको मैंने बताया खीरा, cucumber, पीस यानी कि मटर, ये बेसिक हैं, स्पिनच यानी कि पालक, और कोई भी जो भी leafy हैं, बाथू आता है, साग वाले पत्ते आते हैं, बहुत कुछ है, आप कुछ भी मतलब leafy vegetable कोई भी जो है प्रोवाइड कर सकते हैं, और ये इजीली अवेलेबल होती हैं, और ये गाजर मूली वगैरह ये सब सबके घर में मिलती हैं और हर जगह अवेलेबल होती हैं, और कोई बहुत महंगी आइटम नहीं है। तो इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो please subscribe the channel, like the video and share as well. Thank you so much for watching and have a nice day.